अरे आजाती के दीवाने तेरा किस्सा मैं रणदीर लिखू और आपकी ताली चाहमा सेर बबर सिंगणी के सुतु तुमें भारत की तक दीर लिखू सेर बबर सिंगणी के सुतु में भारत की तक दीर लिखू ए पांसो बासट रियासते तने काम बड़ा प्रचंड किया खंड खंड भारत को तुमने आकर यहां खंड किया ये युग निर्माता राष्ट विधाता विछडों की जागीर लिखू सेर बबर सिंगणी के सुतु में भारत की तक दीर लिखू सेर बबर सिंगणी के सुतु में भारत की तक दीर लिखू आजादी के आजादी के महानायक वीर विजे सिंग पतिक जी से प्राना लेकर के हमारे सरदार बलब भाई आगे बढ़े वीर विजे सिंग पतिक आजादी के महानायक उनसे प्रेना लेकर के सरदार बलब भाई पतेल आगे बढ़े और बताया क्या विजय मतिक से मिली प्रेरणा बने उमंग किसानों की बार्डोली का आंदोलन कर जीती जंग किसानों की विजय मतिक से मिली प्रेरणा बने उमंग किसानों की बार्डोली का आदोलन कर जीती जंग किसानों की एक क्रिमनल खतम किया हाँ पत्थर की तुमे लगदीर लिखों शेर पपर सिखडी के सुत में भारत की तरदीर लिखों और राजकुमार जी ये अगली बात और उन्होंने खतम की देश में क्या एवन ववस्था उच नीच की तुमने पाटी खाई थी समता मुलक लोग तांत्रिक व्यवस्था करवाई थी भारत रतन उपाधी ली हाँ भारत रतन उपाधी ली तुमत त्वी राजवरत लिखों सेर्ब अमरे सिगरी के सुट में आरत की तक्दीर लिखों आखरी कली एक जो दर्द रह जाता हमारे जहन में है अपसोस देश दिली में तेरी कोई समहाधी ना पी-म तुम ही दो बढ़ते जो बीच में आते गाधी ना ए प्रह्मपाल तेरी गाथा गाए प्रह्मपाल तेरी गाथा गाए आजादी के धीमाने तेरा किस्सा में तक्दीर लिखों उसेर मवर सिंगणी के सुतने महारत की तक्दीर लिखों झाल झाल